इस पृत्वी पे लाखों प्रकार के स्पीशीज यानि की जीव रहते हैं। इन में से एक जीव हम हैं। हम हैं Homo Sapiens। हम इस पृत्वी के बाकिय जीवों से कुछ अलग हैं। हमारे पास problem solving skills हैं। हमारे पास सोचने की ताकत हैं। इनसानों की इनी काबिलियत के कारण हमने रहने के लिए बड़े बड़े शहर बना लिये हैं। और एक दूसरे से हमेशा connected रहने के लिए चुट-चुटे devices बना लिये हैं। इंटरनेट से पूरी प्रित्वी को जोड दिया है। और दूसरे प्लैनेट्स तक पहुचने के लिए स्पेश शिप्स और रॉकिट्स बना लिये हैं। इस वीडियो में मैं टेकनालोजी के बारे में नहीं बलकि हमारी हिस्ट्री के बारे में बात करूँगा। ये वीडियो योवल नौवा हरारी की फेमस बुक Sapience, A Brief History of Humankind और Different Resources पर बेस्ट है। डिस्क्रिप्शन में आप इस बुक का लिंक चेकाउट कर सकते हैं। अगर मैं आपसे पूचूँ कि आपके अनुसार Human History कितनी परानी होगी तो कुछ लोगों को हमारी हिस्ट्री 1000, 2000 या फिर 10,000 साल लगती होगी। इस कुश्चन का आंसर आपके पिछरे बिलीव सिस्टम पर निरबर कर सकता है। हमारे पास पास्ट में हुई चीजों को जानने के लिए आज कोई टाइम मशीन नहीं है। लेकिन हमारे पास कुछ ऐसी टेकनीक्स हैं जिससे हम धरती पे मौझूद एविडेंस के अधार पर पास्ट में हुए इंसिदेंट्स के बारे में जान सकते हैं। इंडिपेंडनेंट आर्केलोजिकल सर्वे से आर्केलोजिस्ट डेटा कलेट करके उन पर एनलेसिस करते हैं और फिर उन डेटा को इंटरप्रेट करके पास्ट में हुए एवेंट्स को इंटरप्रेट करते हैं हमारी हिस्ट्री धर्ती पे मौजूद इनी फैक्ट्स और एविडेंसिस पे बेस्ट है हर जीव में जैनेटिक म्यूटेशन होता है जब भी एक जीव अगले जीव को पैदा करता है तो उसमें कुछ म्यूटेशन होने के चांसिस होते हैं क्योंकि नेचर भी परफेक्ट नहीं होती एक सेल डिविजन हमेशा परफेक्ट नहीं होता नए सेल्स बनते वक्त कुछ एरट्स आ सकती है जब एक वाइरस शरीर में जाके मल्टिपलाई होना चालू होता है तो कुछी घंटों में उसकी सैकडो कॉपीस बन जाती है हर एक कॉपी सेम ही होती है लेकिन कुछ कॉपीस के बनते समय कुछ डिफेक्ट आ जाते है और वो बाकी वाइरस से कुछ अलग हो जाता है इन्हें हम म्यूटेशन कहते हैं हमारी हिस्ट्री की शुरुआत होती है साट लाग साल पहले जब एक प्रकार की वानर प्रजाती रहती थी ये वानर प्रजाती धर्टी पे कैसे आई थी इसकी अलग कहानी है जो मैं फिर कभी आने वाली वीडियोज में बताऊंगा इस एप स्पीशीज में दो बेटियों का जन्म हुआ जिसमें से एक चिंपांजीज की पूरवज बनी और दूसरी हमारी पूरवज बनी साट लाग साल पहले हुए एक जनेटिक म्यूटेशन के कारण हुमन स्पीशीज की शुरुआत हुई इन्हें हुमन कहें या एप लेकिन एविडेंस है कि वो प्रजाती दो पैरों पे खड़ी हो सकती थी 35 लाग साल बाद धीरे-धीरे वो हुमन स्पीशीज काफी एडवांस होती गई उन्होंने पत्थरों और लकडियों से औजार बनाने चालू कर दिये इस हुमन स्पीशीज को साइंटिफिक कॉमिनिटी होमो हैबेलिस कहती है उसके 10 लाग साल बाद होमो एरेक्टेस अफरीका से निकलके यूरेशिया के रास्ते से धर्टी के अलग-अलग हिस्सों में चले गए जैसे कुछ लोग यूरेशिया में सटल हो गए तो कुछ लोग आगे बढ़े और एशिया में सटल हो या और आगे बढ़के इंडोनेशिया तक पहुँच गए अलग-अलग अन्वार्मेंट में रहने के कारण हिूमन्स की कई प्रजातिया बनी जिस तरह आज डॉक्स की 35 प्रजातिया मौजूद हैं जैसे की लोमडी, सियार, गीदर्ड, एसेटरा जो हिूमन्स उरेशिया तक पहुचे वो नियांडर थैल्स में एवाल्व होए जो लोग एशिया तक पहुचे वो डैनिसोवन्स में एवाल्व होए उसी तरह हिूमन्स की अब तक कई प्रजातिया रही हैं हर प्रजाति एक दूसरे से अलग थी कुछ काफी ताकतवर होते थे तो कुछ डौफ होते थे हमें नहीं पता कि हमारी प्रजाति एक्जैक्टली कब बनी मगर आज से 3 से 5.5 लाक साल पहले होमो सेपियन्स अफरीका के पूरवी हिस्से में एवाल्व हो चुके थे इस समय पूरी दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में डिफरेंट हुमन स्पिशेस अलड़ी रह रही थी साइंटिस्स मानते हैं कि आज से 70 हजार साल पहले सेपियन्स इस्ट अफरीका से निकलके अरेबियन पैनिंसुला में फैले और कुछी सालों में यूरेशिया में जाने लगे जब हुमो सेपियन्स यूरेशिया में गए तो वहाँ पहले से ही नियंडर्थैल्स मौझूद थे आज नियंडर्थैल्स, हुमो एरेक्टस या डैनिसोगन्स या कोई और हुमन स्पीशिस क्यों मौझूद नहीं है इसका आंसर हमें प्रॉपरली नहीं पता बगर साइन्टिस्ट्स ने कुछ थेवरीज दी है जैसे कि 50,000 साल पहले सेपियन्स दूसरे हुमन्स के साथ ओकेजनली इंटरब्रीट कर पाते थे जैनेटिसिस्ट्स ने पाया कि मिडल इस्ट और यूरोप में 1-4% जीन नियंडर्थैल्स का है वहीं आज के मिलनेशियन्स लोगों का 6% तक डेने डेनी सोगन्स के डेने से मैच करता है बले ही हमारे डेने में दूसरे ह्यूमन्स का कुछ हिस्सा हो लेकिन हम सब हैं सेपियन्सी फिर क्या हुआ दूसरे ह्यूमन स्पीशीज के साथ बले ही आज हमने कितने rules, regulation, police और military बना ली हो आज भी हम लोग अपने differences जैसे कि language, caste, religion के basis पे लड़ते रहते हैं इस बात से हम अनुमान लगा सकते हैं कि different दिखने और कम mental ability वाले human के साथ sapience ने क्या किया होगा sapience ने बाकी humans का नर संहार करके ethnic cleansing कर डाली थी 20,000,000 साल तक इस धर्टी पे रहने के बाद केवल 50,000 साल पहले दूसरी human प्रजातियां और मेगा फोना इस धर्टी से विलॉप्त होने चालू हो गए 50,000 साल पहले homosolinesis खतम हुए 45,000 साल पहले sapience Australia तक पहुँचे लाखों सालों से रह रहे वहां के मेगा फोना इनसानों के वहां पहुचने के बाद कुछ हजार सालों में ही विलॉप्त हो गए फिर 30,000 साल पहले Neanderthels खतम हुए American continents के साथ भी सेम कहानी है वहां sapience 16,000 साल पहले रशिया के रास्ते पहुचे तो कुछ हजार साल में ही वहां के भी मेगा फोना विलॉप्त हो गए चोकी वहां लाखों सालों से रह रहे थे 12,000 साल पहले डौाफ हुमन्स फ्लोरेस आइलेंड से गायब हो गए हजारों सालों की एतनिक क्लिंजिंग और हत्याओं के बाद रह गई तो बस उनकी अस्तियां, उनके आजार, उपकरण और हमारे शरीर में उनके कुछ अंच लाखों सालों से जंगलों में बड़े जानवरों से बचबच के रहने वाली सहमी हुई सी एक वानर पर जाती के साथ क्या हुआ था 70,000 साल पहले कि सेपियन्स ने बाकी हुमन्स और मेगाफोना को मार डाला ऐसा माना जाता है कि 70,000 से 30,000 साल पहले एक जेनेटिक म्यूटेशन के कारण हमारे मस्तिश्क की इंटरनल वाइरिंग में कुछ ऐसे बदलाव होए जिससे हमने गहराई से सोचना और एक इंप्रूव लैंगुज सिस्टम में बात करना चालू कर दिया मातर एक सैयोग से हुई जेनेटिक म्यूटेशन से हमारे मस्तिश्क में होए विकास के कारण हम इतने सक्षम बन पाए कि हमने इस दुनिया का वर्णन अपने शब्दों में करना चालू कर दिया गॉसिप करने की हमारी आदत की वज़ह से हमारी लैंगुज कॉम्पलेक्स होती गई हमने ना केवल फिजिकल चीजों के बारे में बात करनी चालू की बलकि हमने कालपनिक चीजों को भी डिस्क्राइब करना चालू कर दिया केवल माना भी ऐसी अंदेखी चीजें जिनने ना कभी देखा गया हो और ना कभी सुना गया हो उसकी बाते करने लगा लाको सालों से हमारे पिछले एंसेस्टर्स जंगलों में ही रह करते थे जंगल में सर्वाइफ करने के लिए लोग बहुत ही चोटे-चोटे गृप्स में रहते थे वो आपस में बहुत सी गौसिप्स करते थे गृप के हर एक मेंबर के पास बहुत सी स्किल्स होती थी वो अपने आसपास के एरिया को याद रखते थे उनको याद रखना होता था कि कौन सी फल सबजी उनके लिए सही है और कौन सी जहरीली है उनको पता होता था कि किस नदी में कब तक पानी आएगा किस जगा शेरों का शिकार बढ़ गया है आदी मानव ना केबल अपने सराउंडिंग्स को समझते थे बलकि अपनी आंतरिक शमताओं के भी जानकार थे जरा सी हिलती गास या पेड़ के तूटने की आवाज से वो सतर्क हो जाते थे वो मानव तक की अधिक्तम योग गिता से चलते दौडते और शिकार किया करते थे मातर दस अजार साल पहले सेपियंस ने एगरिकल्चर की खोच की और जानवरों को अपनी जरूरतों के लिए पालना चालो कर दिया जिन मवेशियों ने विरोध किया उनको मार दिया गया जो मवेशी शान्त रहे उन्हें जीने दिया गया जिनोंने और शान्त प्रजाती आगे बढ़ाई खेती करने के कारण लोग एक साथ एक जगे पह रहने लगे फिर सिटीज का निर्माण होने लगा एंपायर्स बनने लगे बड़े बड़े राजियों में हजारों लोग रहने लगे कुछ लोग खेती करते थे तो कुछ लोग उन लोगों की सुरक्षा करते थे तो कुछ लोग इस सोशल स्रक्चर को चलाने के लिए इन सब पे राज करते थे इस पूरी विवस्ता को चलाने के लिए टैक्स सिस्टम की खोज हुई मगर किसने कितना टैक्स भरा है, किस फैमिली की कितनी जमीन है, कितनी खेती हुई है इन सब का हिसाब किताब लोग केवल अपने दिमाग में रखते थे हजारों सालों तक लोग इतना सारा डेटा एक पीडी से दूसरी पीडी तक केवल बूल कर पहुचाते रहे 3500 से 3000 साल पहले, मेसोपोटेमिया के कुछ लोगों को एक नया आइडिया आया उन्होंने इतना सारा डेटा अपने दिमाग से बाहर निकालके कले के पत्थरों पे लिखना चालो कर दिया ये है अब तक की सबसे पुरानी लिखावट कुशिम सबसे पहला लिखा हुआ नाम है जो शायद उस जमाने में कोई अकाउंटेंट होगा क्योंकि लिखना बहुत ही कम लोगों को आता था स्टार्टिंग में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजे जैसे की राज्ये का हिसाब किताब ही लिखा जाता था सिर्फ हजार साल में ही 2520 तक बहुत सारे सिंबल्स लैंग्विजिस में एड होते गए पीडी दर पीडी जो बाते आगे बढ़ रही थी उनको किताबों में लिखा जाने लगा लोगों ने नई कविताएं, हिस्ट्री बुक्स, ड्रामा और कुक बुक्स लिखना चालू कर दिया ये जमाना वैसे ही रहा होगा, जैसा कि आज लोग टिक टॉक वीडियो और इंस्टेगराम रील्स बना रहे हैं लिखी हुई किताबे कई मीलो दूर पहुचने लगी, अलग-अलग रिलिजिन्स बने, कुछ अपने आप फैले, तो कुछ को फैलाया गया किवल 500 साल पहले, एक ऐसी क्रांती हुई, जिसने इंसानों को अनेक सूपर पावर्स दे दी 1543 में कोपर्निकस ने योरोप में बताया, कि कैसे सूरज धर्ती के चक्कर नहीं, बलकि धर्ती सूरज के चक्कर लगाती है उसके बाद गैलिलियों ने टेलिस्कोप का अविशकार किया, जिससे उन्होंने कोपर्निकस की थियोरी का प्रमाण दिया गैलिलियों के मोशन और मेकैनिक्स के अध्यन से निउटन ने प्रकृती के नियमों की मैथमेटिकल एक्वेशन्स दी 18th सेंचुरी में कुछ अनुखे अविशकार हुए स्टीम इंजन, पावर लूम, स्पिनिंग जनी जैसी मशीन्स के कारण इंडस्ट्रियल रेवलुईशन आया जिससे गुड्स का मास प्रोडक्शन होना चालू हो गया Mid 20th सेंचुरी में पहला electronic computer बना फिर कुछ ही सालों में इंटरनेट पे पूरी दुनिया connect हो गई इसी साल Open AI ने चार्ट GPT-4 लॉंच कर दिया है कुछ ही महीनों में AI इतना powerful हो गया है कि बहुत सी debates चल रही हैं कि क्या AGI यानि artificial general intelligence हमारे बहुत गरीब है AI एक revolution है कुछ ही समय में AGI दुनिया को इतनी तेजी से बदल देगा जितना अब तक किसी technology ने नहीं बदला है description में मुझे ज़रूर बताएं कि आप किस topic पे वीडियो चाहते हैं अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सस्क्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में थैंक्यो